महराजी, मैं अपने ठाकुर को पुत्व रूप से प्यार करती हूँ और उन दिनों में जब भोग से मना करते हैं तो मुझे बहुत दुख होता है, रहा नहीं जाता, आग्या दें कि उन दिनों में मैं भोग लगा सकूँ इसमें आग्या की जरुद क्या है? अपने बच्चे को दुलार करने के लिए किसी तीसरे की आग्या की जरुद ही नहीं है कौन है सके? हाँ, बच्चा मानती है तो आग्या, भगवान की सेवा के लिए आग्या की जरुद है बच्चे की सेवा के लिए आग्या की जरुद नहीं समझ रही मैं? मैं चाहती हूँ कि मुझे निश्काम भक्ती मिले मतलब आगे मैं बस एक ही जगे टिक जाओ एक बात पकड़ लो सब आ जाएगा मेरा बच्चा गुपाल बस अपने आप वो सब जो काम और निश्काम और जो इस्थिति दिन एक जगे पकड़ लो यही होता है हम लोग अपने भाव में ने ठीकते अब हमें जरूरत क्या है भक्ती की हाँ हमारा लाला हम खेलो खाओ राधा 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 दुलार करो राधा नाम से लाला बहुत खुस होता है कभी लाला को लिए बिना गुरू के कोई भी भाव से दले ही होता है अगर बेटा ही मानो तो कैसे बेटा मानो देखो कैसे तो अभी देखो बेटा बोलने लगेगा तुमसे बेटा तुमाज साथ खेलने लगेगा तुम्हें दिखाई देगा कुपीटा हमाजे साथ खेल रहा है मानो फिर सच्चा मानो कच्चा में वो नहीं हाजिर होता सच्चे में है एक गुपाल की मैया थी सहद आप ले देखाओ टाट टाट लगाय हुए एक सरीर उनका बंगाल की तरफ का था बहुत आशक थी गुपाल को अपने ऐसे चाती से लगाय रहती थी पधार गई है टाटे से लगाय रहती थी कितना प्यार इधर टाफी इधर दूद कितनी सामागरी टांग है बीच में गुपाल जी चाता लगा है वो सब पानी दूद सब थोड़ी देर परिक्रमा दी फिर बैठ गई हो दूद पिला रहे गुपाल को कुछ ख़वा रहे पिला इतने गुपाल साथ खेलते उसके क्योंकि सारा खेल तो भाव का है ना हमने देखा है काफी दूर उनके पीछे चलते थे केवल उनके भाव देखने के लिए थोड़ी थोड़ी दिनों बात करती कुछ ऐसे फिर ऐसे दुलार करती फिर दूद मिलाती फिर ऐसे मुपोच्ती फिर धिर से ऐसे फिर जोली ची टांगे थी उसे फिर बैठा ले चलते और बड़ी चीजें इधर टॉफी इधर ये इधर ये गुपाल है ला बच्चा है ला कभी भी भूख लग जाए ये भाव हम जिस भाव से चलें उसी भाव कभी हम उसे भगवान न मने बच्चा तो बच्चा है हमारा सिरीनाद जी को पुष्टी मारगी जन दो भाव से मेरे प्रभू मेरे बच्चा प्रभू सुकुमार प्रभू तो हम जिस भाव से देखे उसी भाव में डटे रहे भगवान तो सारे बिस्तो का बरण पोशन करने वाला क्या उसको खिलाना क्या पिलाना तो फिर भाव नहीं बन पाएगा मेरा बच्चा है, मेरे बिना सोएगा नहीं, मेरे बिना खाएगा नहीं मेरे बिना वो रह नहीं सकता, तो आपको अनुभो में आने लगेगा महराजी, निरंतर राधा नाम जब की कोशिश करती हूँ आप अपने मुक्से राधा नाम दें ताकि निरन्तर जब उसे अभी वही तो बोल रहे थे अभी यही तो बोल रहे थे आपकी क्या अपने गुपाल को सुनाओ अपने गुपाल को सिखाओ वो इसमें दाउजी में रहते थे उपाध्याई जी बड़े आपने दर्शन के बड़े कांतिक संत थे तो एक दिन अपने गुपाल जी को ऐसी गोद में बैठा ले थे और एक सिलेट में खड़िया से सामने ऐसे और ऐसे देखो लाला राधा देखो ऐसे लिखा जाते राधा और बड़े ही पहुँचे वे संत राध दिन गुपाल में ऐसे लगे रहे थे राधा राधा लिखते राधा राधा सुनाते जल्दी किसी से बोलते नहीं कमरे के बार लिखा था करपया बिक्षेप न पहुँचा है बिल्कुल एक पदार गए 40 दिन उन्होंने पानी भी नहीं पिया दर्वाजा बन 40 दिन पुझ मामा जी और कई बड़े-बड़े शंत गए और फिर कहा कि पुलिस यहीं की बात ब्रंदावन की बात मुश्किल से 5-7 वर्स पहले की बात हो गई है ऐसे 7 वर्स पहले की बात कि दर्वाजा तोड़ दिया जाए पपड़ी पढ़ गए थी उसमें सान एक भून पानी नहीं भोजन नहीं से किस रस में डूब गए 40 दिन तक बालभक तोंप्रगास जी की चर्चा से सतर दिन तक सतर दिन यहां एकादसी भी रहते तो कूटू और उसी आड़े का हलुआ पकोड़ी चलती है वुले कादसी है सतर दिन पानी नहीं कैसा प्रेम जागरत हुआ कैसा अपना पन स्री कृष्ण से जागरत इनकी महापुरुषों के थोड़ी जूठन अपने लोगों को मिले उनके लिए हम तडपे उनको अपना माने कृष्ण